नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel fact master पर। दोस्तों, शिक्षक भर्ती 2021 के लिए विज्ञान का यह वीडियो है। विज्ञान के 10 अंक के प्रश्न आते हैं और लगभग पाँच से छः प्रश्न आपको बायोलॉजी के देखने को मिलते हैं। दो प्रश्न आपको केमिस्ट्री से और दो प्रश्न फिजिक्स से। मैंने पिछला वीडियो बनाया हुआ है, जाकर देख लीजिए, उसमें पता चल जाएगा आपको किस टॉपिक से कि, कितने प्रश्न आते हैं। और साथ ही साथ टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि वहाँ पे मैं नोट्स भी शेयर करता रहता हूँ। तो चलिए प्रश्नों को देखते हैं। और ये इस वीडियो के माध्यम से आप कम समय में अधिक प्रश्न देख पाएंगे और बिल्कुल एकाग्रचित होकर देखिएगा। प्रश्न बार बार रिपीट हुए हैं और अक्सर रिपीट होते हैं। तो चलिए ताबड़तोड़ प्रश्नों की बारी शुरू करते हैं। किस विटामिन में कोबाल्ट धातु पाई जाती है? तो दोस्तों विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट धातु पाई जाती है। साइनोकोबालामिन पाया जाता है इसमें इसमें कोबाल्ट होता है। गोल्डन राइस में कौन सा विटामिन पाया जाता है? विटामिन ए पाया जाता है। सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? शुतुरमुर्ग का अंडा, याद रखिएगा। सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? तंत्रिका तंत्र की कोशिका, जिसे क्या बोलते हैं? न्यूरॉन्स बोलते हैं। जल में घुलनशील कौन से विटामिन है? तो बी और सी। और वसा में घुलनशील विटामिन ए, डी, ई, के, याद रखिएगा। जल में घुलनशील विटामिन बी, सी और वसा में घुलनशील विटामिन ए, डी, ई, के। इसको आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, के ई डी ए, यानी कि कीड़ा, कीड़ा विटामिन के, ई, डी और ए, ये वसा में घुलनशील है और बाकी जो बी, सी है ये जल में घुलनशील है। जीव द्रव्य का नामकरण किसने किया था? जीव द्रव्य को क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म बोलते हैं। और इसका नामकरण किया था पुरकिंजे ने। कोशिका झिल्ली किस प्रकार की होती है? तो दोस्तों कोशिका झिल्ली जो होती है वो अर्धपारगम्य झिल्ली होती है, यानी कि जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है उन चीज़ों को ये अंदर लेती है और जिनका कोई काम नहीं होता उनको ये अंदर जाने से रोकती है कोशिका झिल्ली। तो इसीलिए इसको अर्धपारगम्य झिल्ली भी कहते हैं। प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहा जाता है? राइबोसोम को। सबसे छोटा कोशिकांग किसे माना गया? राइबोसोम को। याद रखिएगा, बहुत बार पूछा जाता है। आगे बढ़ते हैं। कोशिका सिद्धांत किसने दिया था? दोस्तों कोशिका सिद्धांत दिया था स्लाइडन और स्वान ने। जीवित कोशिका की खोज किसने की थी? एंटोनी वान लीवेनहॉक ने। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। थ्री पेरेंट बेबी किसे कहते हैं? तो दोस्तों थ्री पेरेंट बेबी वो होते हैं तीन माता पिता की संतान। कैसे? यानी कि जैसे कोई फीमेल है और उसका माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो जीवित अवस्था में नहीं है तो इस वजह से तीसरे जो, जो है फीमेल का माइटोकॉन्ड्रिया लिया जाता है और उसके द्वारा जो है माइटोकॉन्ड्रिया का उपचार किया जाता है। इसे बोलते हैं थ्री पेरेंट बेबी। आगे बढ़ते हैं। कमरे के तापमान में द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु कौन सी है? तो दोस्तों ये होती है ब्रोमीन। ये अधातु होती है जो कमरे के तापमान में द्रव अवस्था में पाई जाती है। और अगर धातु की बात करें तो धातु धातु होती है पारा, यानी कि मरकरी एच जी। कोशिका की आत्मघाती थैली किसे बोला जाता है? लाइसोसोम को। रक्त का शुद्धिकरण कौन करता है? रक्त का शुद्धिकरण करते हैं वृक्क, यानी कि किडनी। और किडनी में एक स्टोन पाया जाता है, वो बना होता है कैल्शियम ऑक्सीलेट का, याद रखिएगा। वृक्क का अध्ययन नेफ्रोलॉजी कहलाता है। कोशिका की ऊर्जा मुद्रा या कोशिका का पावर हाउस। दोस्तों पावर हाउस की अगर बात करें तो ये माइटोकॉन्ड्रिया कहलाता है। और कोशिका की ऊर्जा मुद्रा जो कहलाती है वो कहलाती है एटीपी। एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया हो गया और माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी? आल्ट मान ने की थी, याद रखिएगा। कवक शैवाल का सहजीवी कौन होता है? लाइकेन। बहुत बार पूछा गया है और ये भी पूछा जाता है कि वायु प्रदूषण चेक करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो ये उपयोग किया जाता है लाइकेन का। रेबीज का टीके की खोज की थी लुई पाश्चर ने और रेबीज के टीकों को टीकों को कहते हैं हाइड्रोफोबिया। पादपों में कोशिका भित्ति बनी होती है सेलुलोज की। आगे बढ़ते हैं। सबसे छोटा कोशिकांग अभी मैंने बताया कि राइबोसोम होता है और इसे बोलते हैं पैलेड कण, पैलेड कण, याद रखिएगा, पैलेट पार्टिकल। ऊर्जा का 10 प्रतिशत प्रवाह नियम किसने दिया था? दिया था लिंडमान ने। बहुत बार पूछा गया, UPTET में भी पूछा गया, ईवीएस के सेक्शन में। इकोसिस्टम शब्द का सब सर्वप्रथम प्रयोग किया था टेंसले ने। तो दोस्तों ये जो लिंडमान ने नियम दिया था, ये दस प्रतिशत का नियम दिया था, यानी कि एक रे, एक दिशी रेखा में केवल ऊर्जा का ट्रांसफर कितना होगा? दस परसेंट होता है। इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग टेंसले ने किया था। आरसीबी में केंद्रक पाया जाता है, यानी कि जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं उसमें केवल जो केंद्रक पाया जाता है वो पाया जाता है लामा और ऊंट में। ये एक प्रकार का अपवाद है, बाकी किसी भी आरबीसी में जो है केंद्रक नहीं पाया जाता, सिर्फ लामा और ऊंट में जो है आरबीसी में केंद्रक पाया जाता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रोटीन की कमी से क्वासरकोर और मेरस्मस होते हैं। सबसे बड़ी ग्रंथ कौन होती है? लीवर, यानी कि यकृत। शरीर की प्रयोगशाला किसे बोलते हैं? लीवर को बोलते हैं। सबसे बड़ी ग्रंथ लीवर यानी कि यकृत और शरीर की प्रयोगशाला लीवर। मनुष्य की लार में एंजाइम कौन सा पाया जाता है? दोस्तों दो एंजाइम पाए जाते हैं, टाइलिन, टाइलिन और एमाइलेज, याद रखिएगा। पेड़ पौधों में भोजन का संचय कौन करता? तो ये करता है स्टार्च।
आगे बढ़ते हैं। मलेरिया का वाहक कौन होता है? मादा एनाफिलीज, जो कि एक प्रोटोजोआ है, प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ, ठीक है। और इसकी खोज किसने की थी? रोनाल्ड रॉस ने की थी। इंसुलिन की खोज की थी बेस्ट और बैटिंग ने, याद रखिएगा। अग्नाशय में किसका निर्माण होता है? इंसुलिन का निर्माण जो होता है वो अग्नाशय में होता है। आगे बढ़ते हैं। एमआरआई का फुल फॉर्म क्या होता है? एक बार पूछा गया है, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, याद रखिएगा। सीटी स्कैन का full form computed tomography. Blue baby syndrome किसकी अधिकता से होता है? नाइट्रेट की अधिकता से। सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज। दूरी की सबसे बड़ी इकाई कौन सी होती है? ये होती है पार्सेक, याद रखिएगा। उत्सर्जन तंत्र की इकाई कौन सी होती है? नेफ्रॉन। पीएच पैमाना, तो दोस्तों पीएच पैमाना जो होता है जीरो से चौदह तक होता है, यानी कि जीरो से सात तक अम्लीय होता है और सात से चौदह तक क्षारीय। और पीएच पैमाने की खोज किसने की थी? ये की थी सोरेनसन ने, याद रखिएगा। ब्लड का पीएच वैल्यू कितनी होती है? सेवन पॉइंट फोर, याद रखिएगा, बहुत बार पूछा गया है। दूध से मक्खन निकालने का सिद्धांत क्या कहलाता है? अपकेंद्रीय बल का सिद्धांत। कैंडेला का मात्रक क्या है? ज्योति तीव्रता। कैंडेला जो है मात्रक है किसका? ज्योति तीव्रता का, याद रखिएगा। आरबीसी का निर्माण किसमें होता है? अस्थिमज्जा में, यानी कि बोन मैरो में। आरबीसी का कब्रिस्तान बहुत बार पूछा गया, ये होती है स्प्लीन, यानी कि प्लीहा, इसको बोलते हैं तिल्ली, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। Father of taxonomy Carolus Linnaeus. रक्त समूह की खोज कार्ल लैंडस्टीनर। सर्वदाता कौन सा है? वो है। सर्वाग्राही कौन सा है? ए बी है। अम्लीय वर्षा के लिए जिम्मेदार होती है H two S O four और एच एन ओ थ्री। दोस्तों इमारतों में जो कुष्ठ रोग लग जाता है वो अम्लीय वर्षा के कारण लगता है, और इसमें सबसे ज्यादा स्राव किसका होता है? H two S O four का, यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल का। पानी का अधिकतम घनत्व कितना होता है? चार डिग्री सेंटीग्रेड। ध्वनि की तीव्रता डेसिबल में मापी जाती है। हाइपोक्सिया क्या है? रक्त में ऑक्सीजन की कमी क्या कहलाती है? हाइपोक्सिया कहलाती है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। O2 का परिवहन होता है हीमोग्लोबिन के द्वारा। अगला है, हाइड्रोजन की खोज किसने की थी? तो दोस्तों हाइड्रोजन की खोज की थी हेनरी कैवेंडिश ने सत्रह सौ छाछठ में, हेनरी कैवेंडिश ने। पायरिया जो होता है वो होता है एंटअमीबा जिंजीवालिस के द्वारा, याद रखिएगा, बहुत बार पूछा गया है। सबसे बड़ा स्तनधारी कौन सा है? नीली व्हेल। सबसे भारी कीट कौन सा है? सबसे भारी कीट होता है गोलियथस बीटल। सबसे बड़ा बीजांड साइकस, ये बहुत बार पूछा गया है, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, फैक्चुअल प्रश्न है, बहुत बार रिपीटेड प्रश्न है। सबसे बड़ा बीजांड इसमें आपका साइकस। सबसे बड़ा पुष्प रेफ्लेसिया, याद रखिएगा।
सबसे छोटा गुणसूत्र कौन सा है? शैवाल। और सबसे ज़्यादा, सबसे छोटा बीज कौन सा है? आर्किड का बीज। दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा, बहुत सारे प्रश्न आपको मिले होंगे। जल्दी मिलते हैं एक नए फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। चैनल पे पहली बार आए हैं, शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, उसको जाकर के ज्वाइन कर लीजिए, जहां मैं नोट्स भी शेयर करता रहता हूं। Thank you.